नमस्कार बच्चों, आज हम hindi की पाठ्य पुस्तक साधना कक्षा एक का पाठ नंबर दो पढ़ेंगे, जिसका नाम है बिना मात्रा वाले शब्द। क्या नाम बच्चों? बिना मात्रा वाले शब्द। इस पाठ में हम बिना मात्रा वाले शब्दों के बारे में पढ़ेंगे, जैसे क, ल, म, कलम, ख, ब, र, खबर, म, ग, र, मगर, स, ह, ज, सहज, स, र, ल, सरल, न, र, म, नरम, म, ट, र, मटर, ब, त, ख, बत्तख, ल, ह, र, लहर, न, ह, र, नहर, स, ड़, क, सड़क, क, ड़, क, कड़क, क, स, म, कसम, क, ल, श, कलश, ड, ग, र, डगर, प, क, ड़, पकड़। तो बच्चों, ये थे तीन अक्षर के शब्द जो कि बिना मात्रा के हैं। अब इनसे संबंधित हम एक पाठ पढ़ेंगे जो कि तीन अक्षर से बना हुआ है। तो आइए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ब, त, ख, क्या होगा? बत्तख और मगर, लहर पर मगर। तो क्या बोला फ़र्स्ट लाइन में, पहली लाइन में? बत्तख और मगर, लहर पर मगर। तो लहर पर कौन है बच्चों? मगर। तट पर बत्तख, तट पर बत्तख। तो तट पर कौन है? बत्तख। तट पर मटर, तट पर मटर। और तट पर और क्या है? मटर। मटर और बत्तख, मटर और बत्तख, बत्तख और मटर, बत्तख और मटर। तट पर मगर, तट पर मगर। आइए आगे चलते हैं।
लहर पर बत्तख, लहर पर बत्तख, बत्तख और मटर, बत्तख और मटर। आइए दोबारा पढ़ते हैं इसको, ध्यान देंगे सभी बच्चे। बत्तख और मगर, मगर मीन्स मगरमच्छ होता है और बत्तख मीन्स बत्तख होती है। लहर पर मगर, लहर पर मगर, तट पर बत्तख, तट पर मटर, मटर और बत्तख, मटर और बत्तख, बत्तख और मटर, बत्तख और मटर, तट पर मगर, तट पर मगर, लहर पर बत्तख, लहर पर बत्तख, बत्तख और मटर। तो बच्चों, ये आपने तीन अक्षर वाले शब्द पढ़े जो कि बिना मात्रा वाले थे। अब इससे संबंधित यहाँ पर कुछ प्रश्न आपसे पूछे गए हैं। मटर कहाँ थी? तो अभी आपने ऊपर पढ़ा मटर कहाँ थी, तट पर थी। तो इसलिए पाठ को ना ध्यानपूर्वक पढ़ना चाहिए। अब जो ऊपर पाठ दिया गया है उसी में से आपको ये प्रश्नों के उत्तर को ढूंढकर लिखने हैं। ओके बच्चों, तो बच्चों अभी आपने तीन अक्षर के शब्द पढ़े, अब हम चार अक्षर के शब्द पढ़ेंगे। कितने अक्षर के? चार अक्षर के। तो आइए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अ द र क अदरक, अ ज ग र अजगर, क र त ब करतब, क स र त कसरत, स र क स सर्कस, ग र द न गर्दन, श र ब त शरबत, ब र ग द बरगद, प न घ ट पनघट, क ट ह ल कटहल। तो आइए अब चार अक्षर से बने शब्दों का एक छोटा सा पाठ हम यहाँ पढ़ेंगे। गणपत थर्मस पकड़, गणपत थर्मस पकड़। यहाँ एक बच्चा है जिसका नाम गणपत है और उसको क्या पकड़ने के लिए बोला जा रहा है? थर्मस। यानी गणपत ने क्या पकड़ा हुआ है? थर्मस। पनघट पर चल, पनघट पर चल। पनघट का मतलब होता है कुआं। तो गणपत कहाँ चलेगा अब? पनघट पर, यानी पनघट के पास जाओ। अदरक का रस बना, अदरक का रस बना।
बरगद पर अजगर आया, बरगद पर अजगर आया, अजगर पनघट पर उतर आया, अजगर पनघट पर उतर आया, गणपत संभल कर चल। तो बच्चों, जब अजगर जो था बरगद से नीचे उतर आया और कहाँ पे उतर आया? पनघट पे। तो गणपत को कैसे चलना चाहिए था? संभल कर। तो आइए दोबारा पढ़ते हैं। गणपत थर्मस पकड़, पनघट पर चल, अदरक का रस बना, बरगद पर अजगर आया, अजगर पनघट पर उतर आया, गणपत संभल कर चल। तो बच्चों, ये चार अक्षर से बने शब्दों का एक पाठ था। इस पाठ को आप कम से कम दो बार पढ़ेंगे।